हेलो फ्रेंड्स तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हुए एक बहुत ही यूनिक प्रोब्लम जो सिक आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इसमें क्या एर्र दे रहा है मेरा डेस्टॉप PC जो है laptop PC कि एन ऑपरेटिंग सिस्टम वाजन फाउंड और उसने कहा है कि हमें जो है जो ड्राइब है इसको डिस्कनेट करने पड़ेगी जिसमें ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है और कंट्रोल आल्ट और प्रेटिंग सिस्टार्ट तो इसका क्या मतलब हुआ है कि जो हमने अपने laptop पर डाला हुआ है वह मिसीं हो रहा है और मैंने लास्ट टाइम किया क्या था कि मेरा एक partition drive D बनी हुई थी मैंने उसको delete कर दिया था partition को और उसकी बाद यह error आने सुरू हो गई है तो अब इस error को कैसे resolve करते हैं कि आज की जो वीडियो है मैं आपको अपने इस वीडियो में इसी के बारे में बताने वाला हूँ तो अब हम इसमें करना क्या है इसमें मै आप यहां पर यह pen drive देख रहे हैं कि यह pen drive जो है मैंने बनाया है अब इस pen drive में मेरा windows है और हम इसको अपने laptop को मैं प्रेस करूंगा मैं प्रेस करता हूं इसके बारे मेरा दिया हुआ है और अपने laptop को बूट करना है pen drive से तो मैं अब अपने laptop पर लगा रहा हूं और इसके बाद मैं करता हूं इसको एक जिट कि आर्विडियो मैं system प्रेस बूटेबल था तो मैं इसके चेंज नहीं किया डिस्केर चेंज करता हूं अब यह देखिए मैं system reboot हुआ है और इसके बाद यह सिस्टम जो है वह pen drive से बूट करेगा आप अपर देख पा रहे हैं तो इसने वह error नहीं दिखाया क्योंकि अब यह pen drives बूट कर रहा है हार्ड डिस्क के बूट नहीं कर रहा है तो यह windows चलना का setup चल रहा है और चलने के बाद एक बार वह इसकी राज है मैं आपको दिखाता हूं कि हमें करना क्या है तो दोस्तों अब आप देख पा रहे हैं कि स्क्रीन पर हमारी windows setup प्रोसेस है वह यहां पर आ गई है कि यहां स हम जो windows को अपने system पर install कर सकते हैं लेकिन दोस्तों हमें यहां पर windows को install नहीं करना है बलकि जो हमारी windows करफ्ट हो गई है हमें उसे repair करना है तो अब करना क्या है हमें आपको next लिक नहीं करेंगे कोई keyboard select नहीं करेंगे हम क्या करेंगे हम खोलेंगे console window यानि command prompt वो कैसे खुलत है आप shift दबाएए इसके बाद दबाएए F10 जैसे कि आप मैंने भी अपने keyboard पर दबाया तो देख रहे हैं कि यहां पर command prompt की window खुल गई है और उसमें जो हमारा cursor है वो है X sources पर तो हमें जाना कहां पर हमें वहां जाना है जहां हमाई drive जो है c drive जहां windows install है हमें उस drive पर जान आले जानते हैं कि बीजी होती है पर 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 दाइस के लिए तो हम start करते हैं c से हम c पर click करते हैं और c पर click करने के बाद हम check करते हैं dirn directory तो आप यहां देख पा रहे हैं कि यहां पर person directory खोल दिया इस लिए last directory देख पा रहे हैं वह windows के नाम की है यानि हम अब रुकुत सही जगा पर हैं और इसके बाद हम जो windows की है तो हम यहां पर command type करेंगे और वह command क्या होगी वह होगी bcd bot ठीक है और इसके बाद हम टाइप करेंगे c इसके बाद colon ठीक है और इसके बाद हम टाइप करेंगे forward slash और फिर लिखेंगे windows और फिर इसके बाद हम लगाएंगे backslash s और जो drive जहां हमारी windows install है जहां windows चल नहीं रही है तो हम लोगाएंगे c drive और फिर colon लगा देंगे इसके बाद हम प्रेस करेंगे क्या enter अब यहां आप देख पा रहें कि यहां प्रेस करते हैं तो यह क्या बोलता है बूट फाइल successfully created यानि कि हमने अब इसको drive c हमारी बूट नहीं कर रहा था इससे तो वह यहां पर create कर दी गई है अब क्या करना है अब हमें drive c को जो है हमारी windows इस पर install है हमें उसको करना है क्या active partition हम क्लिक करते हैं disk part ठीके दोस्तों क्लिक किया यहां पर जैसे हम disk part पर क्लिक करेंगे तो हमारा computer जो है जो cursor पहले C पर हुआ करता था अब वो disk part एक के अंदर चला जागए नहीं application कोई और रहन हो गई है अब यहां पर हम शिक करते है list disk तो हमारी system में जितनी भी disk इंस्टॉल होती है वह यहां पर install कर देगा अब जो windows है वह install है मेरी disk 0 पर तो हम मैं क्या करूंगा अब मैं disk 0 को select करूंगा उसके लिए का command है उसके लिए command हमारे पास है select disk 0 यहां enter press करेंगे आप पाज उसकी बार नीचे देख पा रहे हैं कि लिखा हुआ है disk 0 is now the selected disk ठीक है अब क्या करते हैं list partition अब यहां पर देखें कि यहां से में दो पर दिखाया कि इस drive disk 0 ड्राइब है इसमें दो partition है तो हमें क्या करना है हमें जस पार्टिसन में विन्डोस इंस्टोल है हमें उस partition को करना है active तो हम क्या करते हैं select partition पी आर्टि आई टी आई ओए विच वन वन जिसमें कि हमारी विंडो से हम क्लेक करते हैं और इसे करते हैं एक्टिव चीए दोस्तों अब यहां क्या कर दिया div part मारडां करेंट यहां रहा है और इसके बाद है थे आपैन पर कर दे रहा है या नहीं दे रहा है ठीक है और यह देखिए इसके बाद क्या है कि यह आ गया है स्टार्टिंग विंडोस पर यारी कि जहां पर यह पहले नहीं जा रहा था और थोड़ी दिर में देखिए हैं कि हमारे जो विंडोस जो करफ्ट हो रखे थी वह बिल्कुल सही तरीके से काम कर रही है दोस्तों इसके बाद आप चाहें जो भी आपका विंडोस करफ्ट थी या नहीं चल रहा था आप सीरी से यहां पर बिल्कुल खोल सकते हैं यह देखिए से मैंने विंडोस एस्प्रोगर खोला है और इसमें जो साही ड्राइब से ड्राइब सी डी सब लगी रही है और इस पर पूरा से टप सही चल रहा है दो पारिशन इसके बनी दिखारा सो कर रहा था डिस जीरो के और दो यह इसके दिखा रहा था डिस्क वन के और यह रही मेरी पेंड़़ा को सामने आपके सामने दिख रही होगी यह रखिये है ठीक है दॉस्तों दोब कावांड कैसे लुए य तो आप इसको स्वित कर सकते हैं और और दो तो यहसे आप तो by not लेप्टोप पे दबल मोनिटर किस पार सीविस कर सकते हैं और उसका क्या फाइदा होगा मैं आपको भी बताओंगा अपने आने वाली वीडियो में ठीक दोस्तों तो मिलते हैं आप से अगली वीडियो में तो तक आप एंजोई करिए मस्त रहिए बाए बाए